Welcome back friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने online YouTube channel ICAR NET Academy में। दोस्तों आज हम लेकर के आए हैं आप सभी के लिए एग्रोनॉमी का mock test. ये mock test में आपको अपना उत्तर खुद सेलेक्ट करना है, उसके बाद लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आपका स्कोर कितना रहा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। पहला क्वेश्चन हमारे सामने रहा, which of the following crop has the highest cultivated area in the world. मैं ऑप्शन नहीं बोलूँगा, वीडियो लंबा हो जाएगा, आप लोग अपना आंसर लगा लीजिए, उसके बाद मैं बताता हुआ चल रहा हूँ। Which of the following crop has the highest cultivated area in the world, तो कौन सा उत्तर सही है? तो बिल्कुल इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा हमारा वीट। सेकंड क्वेश्चन हमारे सामने रहा, राइस इज ओरिजिनेटेड इन। बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इसका इंडिया एंड वर्मा। राइस जो हमारा है वो इंडो वर्मा का ओरिजिन प्लेस उसका माना जाता है। आगे बात करेंगे, India has the largest area in rice cultivation in the world which is. बिल्कुल 45 मिलियन हेक्टेयर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, productivity of rice is highest in Haryana, Punjab, West Bengal, Uttar Pradesh. बिल्कुल हमारा राइट आंसर जो है वो प्रोडक्टिविटी वीट का और राइस का दोनों का हमारा पंजाब में है हाईएस्ट। आगे बात करेंगे पांचवें प्रश्न की। पांचवा प्रश्न हमारा है, the genus Oryza includes, the genus Oryza includes चौदह species, twenty two species, twenty four, thirty species. तो बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर स्पीसीज। जो हमारा जीनस ओराइजा है वो ट्वेंटी फोर स्पीसीज को वियर करता है, इंक्लूड करता है। आगे बात करेंगे, the variety which belong to species Oryza glaberrima are found in, तो कहाँ पाया जाता है वो? यूरोप, एशिया, अमेरिका और अफ्रीका। तो जो हमारा ओराइजा ग्लिबेरिमा पाया जाता है वो हमारा अफ्रीका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे बात करेंगे सातवें प्रश्न की, the rice variety which belong to species Oryza glaberrima are found in. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, belong to species Oryza glaberrima are found in, इसका हमने ऊपर कर लिया है अफ्रीका। यहाँ पे ये क्वेश्चन होगा, the rice variety grown in India.
grown in India, ये गलत हो जाएगा, यहाँ पे मिस टाइपिंग हो गया है। The rice variety grown belong to India, तो हमारा इंडिका जो है वो इंडिया का बिलोंग करता है, I N D I A, India. Next question रहेगा हमारा, rice grown in Indonesia belong to, कौन सी राइस की प्रजाति है जो इंडोनेशिया में ग्रो की जाती है, वो किससे बिलोंग करती है? तो बिल्कुल हमारा ओराइजा सटाइवा जवानिका जो है वो हमारा इंडोनेशिया से बिलोंग करती है। आगे बात करेंगे non traditional area of rice cultivation includes, तो कौन सा एरिया है जो नॉन ट्रेडिशनली राइस कल्टीवेशन को इंक्लूड करता है? थोड़ा सा तबीयत ख़राब है इसलिए आवाज़ में दिक्कत है। तो बिल्कुल राइट आंसर जो हमारा हो जाएगा पंजाब एंड हरियाणा, ये जो एरिया है हमारा वो non traditional area of rice cultivation है। आगे बात करेंगे the rice inflorescence is known as, rice के इन्फ्लोरेसेंस को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं पेनिकल। आगे बात करेंगे the dehulled rice grain is known as, जो डीहुल्ड राइस, राइस ग्रेन होता है उसे हम क्या, किस नाम से जानते हैं? तो उसे हम लोग कहते हैं ब्राउन राइस। आप लोग अपना आंसर लगाते चलिए और लास्ट में कमेंट करके जरूर बताइए। Rice crop needs, rice crop को कैसा नीड्स होता है? Warm and humid climate, hot and humid climate, dry and hot climate, cold and dry climate. तो इनमें से कौन सा होता है? तो बिल्कुल हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट जो होता है वो हमारा सबसे बेस्ट होता है। किसके लिए? तो वो हमारा राइस क्रॉप के लिए हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट सबसे बेस्ट होता है। आगे बात करेंगे for ripening of rice temperature should lie between, rice को अर्थात धान की फसल को पकने के लिए कितने टेम्परेचर रहने चाहिए? तो वो हमारा 20 से 25 डिग्री टेम्परेचर जो होता है वो सबसे ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है for ripening of rice crop. आगे बात करेंगे photo periodically rice is a type of plant, तो राइस कैसा टाइप, किस टाइप का प्लांट होता है? शॉर्ट डे होता है, लॉन्ग डे होता है, डे न्यूट्रल होता है, इंटरमीडिएट होता है। तो आपको बता दें राइस जो हमारा होता है वो शॉर्ट डे प्लांट होता है। आगे बात करेंगे the sowing time of Aus rice. ये सारे क्वेश्चन आपको इनमें से 80% क्वेश्चन आपको मिल गए होंगे यदि आपने हमारा राइस क्रॉप का मैं जो वीडियो अपलोड किया हूँ उसको पूरा देखे होंगे। देखिए सफलता एक दिन में तो नहीं मिलती है लेकिन एक दिन ज़रूर मिलती है। तो आप लोग जितना भी mock test आ रहा है उसके लिए पहले जितनी क्रॉप पड़ते हैं उसी से रिलेटेड मैं mock test लेकर के आता हूँ। तो पहले आप लोग जाइए प्लीज़ प्लेलिस्ट में, वहाँ पे मेजर क्रॉप का वीडियो का आपको फोल्डर मिलेगा, वहाँ से आप लोग राइस का, वीट का, सोयाबीन का अपलोड हो चुका है तो उसको ज़रूर देखिएगा। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप एक बार क्रॉप को देख लेंगे उसके बाद mock test देंगे ना तो अच्छा रिस्पांस आपको मिलेगा। क्योंकि Aus rice, Aman rice, Boro rice, dehulled rice, ढलुआ rice किसे कहते हैं, ये सब मैं उसमें डिटेल मैं बताया हूँ वीडियो में। तो क्रॉप का वीडियो जा करके देखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। The sowing time of Aus rice, Aus rice का जो सोविंग टाइम होता है वो हमारा होता है अप्रैल से मई। वहीं अगर बात किया जाए अमन राइस का, अमन राइस जो होता है वो हमारा जून से जुलाई।
ये हो गया हमारा ऑस राइस और ये हो गया अमन। और जो बोरो राइस हमारा होता है वो नवंबर दिसंबर में हम उसका सोविंग टाइम होता है। बोरो का नवंबर दिसंबर, जून जुलाई का जो हमारा होता है वो अमन का होता है और अप्रैल मई हमारा ऑस का होता है। इसलिए मैं कहता हूँ कि आप लोग का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा यदि क्रॉप का वीडियो देखे रहेंगे तो। चलिए देखते हैं next question. The sowing time of Boro और ढलुआ राइस। अभी मैं इसको बताया, जो बोरो है उसका नवंबर दिसंबर है और बोरो राइस को किस नाम से जानते हैं तो ढलुआ राइस के नाम से भी जानते हैं। ये सारा डिटेल आपको क्रॉप वाले वीडियो में मिल जाएगा, तो ज़रूर लिंक में आपको नहीं मिल पाता है डिस्क्रिप्शन में तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में मेजर क्रॉप है, वहाँ से देखना बिल्कुल भी नहीं भूलिए। आगे बात करेंगे the optimum pH of soil for rice cultivation varies in range. जो राइस कल्टीवेशन के लिए पीएच होता है वो हमारा कितने से कितने तक वरी करता है, तो वो हमारा करता है चार से छः के बीच वरी करता है। बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे बात करेंगे हम लोग I R आठ rice variety of rice is introduced in India from. जो I R आठ था वो कहाँ से इंट्रोड्यूस हुआ है इंडिया में, तो वो हुआ है फिलीपींस से, फिलीपींस जिसे हम लोग मनीला भी कहते हैं। आगे बात करेंगे which of the following variety is a dwarf mutant. Dwarf mutant variety कौन सी है, तो जगन्नाथ जो है ये भी आपको वीडियो में मिला है, सीधा सीधा क्वेश्चन है, ड्वार्फ म्यूटेंट वेराइटी तो हमारी जगन्नाथ होता है। और आगे बात करेंगे बीसवें प्रश्न की, the seed rate of rice cultivation in broadcasting and drilling method respectively should be, कितना होना चाहिए। तो जो ड्रिलिंग मेथड होता है उसमें हमारा कितना लगना चाहिए और ब्रॉडकास्टिंग में, तो ब्रॉडकास्टिंग और ड्रिलिंग का रेशियो कितना हो जाएगा, तो वो हमारा हो जाएगा सौ और साठ के जी। जो अगर हम ब्रॉडकास्टिंग से कर रहे हैं तो हमको जो है सौ के जी सीड पर हेक्टेयर के लिए ज़रूरत पड़ेगी, और वहीं अगर ड्रिलिंग के विधि से बोते हैं उसको तो साठ के जी पर हेक्टेयर में हमारी बुआई हो जाएगी। आगे बात करेंगे इक्कीसवें प्रश्न की। इक्कीसवां प्रश्न क्या है हमारा, इक्कीसवां प्रश्न है for transplanting one hectare area of rice how much area is sufficient for nursery raising. तो जो सौ स्क्वायर मीटर होता है वो एक हेक्टेयर एरिया के लिए हमारा जो नर्सरी होता है वो सफिशियंट होता है। आगे देखेंगे हम लोग बाईसवां प्रश्न, Depok method of raising nursery of rice has been introduced from India. तो डेपोक मेथड आया है वो आया कहाँ से है, इंडोनेशिया, ताइवान, इजराइल, फिलीपींस। तो जो डेपोक मेथड है वो हमारा फिलीपींस से आया हुआ है। एक से डेढ़ के जी सीड रेट की आवश्यकता होती है इसमें। इसको एक जो वुडन प्लैंक में इसको ग्रो किया जाता है जिसमें हमारा स्टोन्स होते हैं और पत्तियों की मिल्स होते हैं, फ्लोर होते हैं, ये सब पे उगाया जाता है इसको। और जो सबसे बड़ी बात होती है बारह से चौदह दिन, अप्रॉक्सीमेटली बारह दिन में तो तैयार हो जाता है नर्सरी इससे, बट जो आंसर हमारा वरी करता है वो बारह से चौदह दिन में इस विधि से नर्सरी हमारी तैयार हो जाती है। और ये फिलीपींस से आया हुआ है डेपोग मेथड।
आगे बात करेंगे ट्वेंटी थ्री नंबर के प्रश्न की। In wet bed method of raising nursery of rice seedling would be ready for transplanting at the age of. देखिए, अगर वेट बेड की बात किया जाएगा, यदि हमारा बात कर रहा है डेपोग मेथड का, तो वो 12 से 14 दिन आंसर हमारा यहाँ से मिल जाएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग। जैसा ऑप्शन रहता है, कहीं 12 रहता है, कहीं 14 रहता है, कहीं 12 से 14 रहता है, तो आपको ये मान के चलना है 12 से 14 दिन में हमारा सफिशियंट टाइम होता है for growing of seedling in Depok method. तो जो यहाँ पे वेट बेड मेथड की बात कर रहा है, तो वेट बेड मेथड जो हमारा होता है वो 20 से 25 दिन में हमारा तैयार हो जाता है। जो हमारा वेट बेड के हिसाब से हम तैयार करते हैं, जैसे क्यारियाँ बना करके उस हिसाब से करते हैं, तो 20 से 25 दिन में रुपाई के लिए हमारा सीडलिंग तैयार हो जाता है। आगे देखेंगे in rice Depok seedling would be ready for transplanting. देखिए आ गया क्वेश्चन आगे। आप लोग crop एक बार देख करके देंगे ना तो आपका फ़ायदा होगा, इसमें मेरा कुछ नहीं जाएगा। अच्छा रिस्पॉन्स पाना है तो आप लोग को लगना पड़ेगा। चौबीसवां इन राइस, और देखिए आप किसी भी सेक्टर से हैं, वो चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से हों, हिंदी स्ट्रीम हो, आपका इंग्लिश स्ट्रीम हो, या फिर आप बीएससी के स्टूडेंट हो, एमएससी के हो, NET JRF ICAR, सब में पूछता वही क्वेश्चन है, थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज हो जाता है। हार्डनेस जो होता है वो लैंग्वेज का होता है। ठीक, अभी तक आप पढ़े होंगे कि डेपोक विधि से बीज से या कितने दिन में तैयार हो जाती है, वही यहाँ पे आ गया depok seedling would be ready for the transplanting in, तो कितना होता है, तो 11 से 14 दिन। यहाँ पे जिस हिसाब से ऑप्शन हम देखेंगे उस हिसाब से आंसर हमारा सही हो जाएगा। आगे बात करेंगे प्रोपानिल, जिसे है इसका ट्रेड नाम स्टाम एफ थर्टी फोर होता है, इसका वीडियो मैं जल्द आपको दे दूंगा, हर्बिसाइड और उसका ट्रेड नेम। तो should be applied in rice after transplanting. जो प्रोपानिल जिसे स्टाम एफ थर्टी फोर कहते हैं, उसे राइस ट्रांसप्लांटिंग के कितने दिन के बाद अप्लाई करना चाहिए? तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ से आती है कि वो हमारा होता है छः से आठ D A T. D A T क्या है? तो डे आफ्टर ट्रांसप्लांट। छः से आठ दिन के बाद ट्रांसप्लांट करने के हम प्रोपानिल या स्टाम एफ थर्टी फोर हर्बिसाइड का यूज़ कर सकते हैं। आगे बात करेंगे ट्वेंटी सिक्स नंबर के प्रश्न की। ये है the krisak occurs in early stage of plant growth of rice in. जो क्रिसेक स्टेज होता है वो किस कारण से होता है अर्ली स्टेज में, वो प्लांट ग्रोथ ऑफ राइस, तो किस कारण से होता है? तो यहाँ से हमारा जो आंसर आता है वो बी एल बी, इसे क्या कहेंगे? तो बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट जिसे कहते हैं, वो सही आंसर है हमारा। आगे बात करेंगे tungro virus of rice is transmitted by, तो किसके द्वारा टुंगरो वायरस का ट्रांसमिशन होता है? तो वो हमारा होता है ग्रीन लीफ हॉपर के द्वारा। जो टुंगरो वायरस का वेक्टर होता है, जिसके द्वारा टुंगरो वायरस एक पौधे से दूसरे पौधे तक पहुंचता है, वो हमारा ग्रीन लीफ हॉपर के माध्यम से पहुंचता है। तो ये वेक्टर का कार्य करता है टुंगरो वायरस के लिए green leaf hopper. Next question है हमारा dead heart and white head damage to rice is caused by. जो डेड हार्ट और वाइट हेड डैमेज होता है राइस में, वो किसके कारण होता है? ये सारे क्वेश्चन आपको हर exam में मिले होंगे, अंतर बस इतना रहेगा भाई राइस का crop आप पढ़ रहे हो, राइस से उठाएगा क्वेश्चन तो क्या उठाएगा, वो चाहे नेट का हो, जेआरएफ का हो, SRF का हो, ICAR का हो, कहीं का भी हो, क्या उठाएगा, बीएचयू का हो, यूजीपीजी का हो, रिसर्च का हो, कुछ नहीं उठाता, बस आपको सॉलिड नॉलेज होना चाहिए। सो इसलिए मैं जो वीडियो बना के डाला हूँ वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर अच्छा करना चाहते हो तो वीडियो देखो, नहीं तो प्रेशर नहीं है कि नहीं आप जाओ चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट कुछ भी मत करो। आपके मन में वीडियो अच्छी लगी तो बताना। अगर आपको लगे कि नहीं सच में कुछ लाभ मिल रहा है यहाँ से तो चैनल से जुड़ जाओ, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो। अगर नहीं लगता तो डिसलाइक करके चले जाओ वीडियो, नहीं लगता तो डिसलाइक कर दो, कम से कम कुछ तो कर दो। चलो देखते हैं next question. Dead heart and white head damage to rice is caused by, तो किसके कारण होता है? तो वो हमारा होता है स्टेम बोरर के कारण। डेड हार्ट जो होता है और वाइट हेड जो डैमेज होता है राइस का, वो हमारा स्टेम बोरर के कारण होता है। स्टेम बोरर का क्या मेन सिम्टम क्या होता है कि सबसे बड़ी बात तो आप लोग डेड हार्ट देख ही रहे हो, वो दिखाई देने लगता है, वाइट आई हेड पड़ जाता है, जैसे वो सफ़ेद धब्बे पड़ जाते हैं आँख के आकार के, और ये बिल्कुल स्टेम के बीचों बीच जा कर के एक कीड़ा होता है, ये कीड़ा होता है स्टेम बोरर, जिससे हम लोग ढोला नहीं समझते हैं भाई, वर्म वही होता है, बिल्कुल ये बीचों बीच जा कर के जो सिस्टम होता है उसी को नष्ट कर देता है। आगे बात करेंगे, silvery soot on onion leaf symptom of rice tiller is caused by, तो जो silvery soot of onion leaf symptom होता है राइस का, वो किसके कारण होता है? तो हमारा होता है गाल मिर्च के कारण। बिल्कुल राइट आंसर है। ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जामों में पूछे हुए हैं। आगे बात करेंगे, grassy stunt virus disease of rice is transmitted by, जो ग्रेसी स्टंट वायरस होता है वो किसके द्वारा ट्रांसमिट होता है? तो हमारा होता है बीपीएच। बीपीएच भी आपको पूछ देता है एग्जाम में कंफ्यूज करने के लिए, तो ब्राउन प्लांट हॉपर, जो ग्रेसी स्टंट होता है वो ब्राउन, ब्राउन प्लांट हॉपर के द्वारा होता है। सिल्वर सूट की बात किया जाए, ओनियन लीफ की बात किया जाए तो गाल मिर्च के कारण होता है, और डेड हार्ट और वाइट हेड जो होता है वो स्टेम बोरर के कारण होता है। और टुंगरो वायरस, ये सारे क्वेश्चन आपको दिमाग में सेट होने चाहिए। Tungro virus of rice is transmitted by, तो वो होता है green leaf hopper. Next question की बात करेंगे, gandhi bug insect attack on rice during, कब अटैक करता है गंधी बग? जर्मिनेशन के स्टेज में, फ्लावरिंग के स्टेज में, या फिर मिल्किंग स्टेज में, या हार्वेस्टिंग स्टेज में। जो गंधी बग हमारा अटैक करता है वो मिल्किंग स्टेज में अटैक करता है, और जिस खेत में, जिस फसल में गंधी बग लग जाता है वो पूरे खेत को बर्बाद कर देता है, चौपट कर देता है। क्योंकि ये जो मिल्किंग स्टेज होता है, जब दाने में कठोरता आनी शुरू होती है, दूधिया स्टेज में जब पहुंचते हैं, तो वे क्या करते हैं कि उसी दूधिया जो पल्प होता है उसी को ये सक कर जाते हैं, पी जाते हैं, चूस लेते हैं। आगे बात करेंगे थर्टी टू नंबर के प्रश्न की, test weight of basmati rice. जो बासमती राइस हमारा होता है उसका टेस्ट वेट कितना होता है? तो वो हमारा होता है टेस्ट वेट इक्कीस ग्राम। और आगे बात करेंगे Oryza sativa is a diploid species है। यहाँ से जान लीजिए क्वेश्चन मिलता है आपको, ओराइजा सटाइवा कैसी स्पीसीज है? तो डिप्लॉयड स्पीसीज है, हैविंग क्रोमोसोम, कितने क्रोमोसोम को रखता है? तो जो ओराइजा सटाइवा है ये तो हमारी डिप्लॉयड वैरायटी है और ये 24 क्रोमोसोम को वियर करे रहती है, अर्थात धारण किए रहती है।
नेक्स्ट और इस सेशन का शायद ये लास्ट क्वेश्चन होगा, जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पैडी से बन सकते थे आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, वो सारे के सारे यहाँ पे कवर किए गए हैं। और कुछ बचा है तो आप लोग वीडियो देखेंगे तो उससे आपका कॉन्सेप्ट और भी क्लियर हो जाएगा। चलिए देखते हैं gene responsible for dwarfing character in rice is. जो जीन होता है वो ड्वार्फिंग कैरेक्टर किसके कारण होता है, तो वो डी जी वू जीन होता है। जो I R आठ हमारा है वो डी जी वू जीन ये ड्वार्फिंग कैरेक्टर के लिए होता है, इनटू पेटा का क्रॉस करा करके हमारा I R आठ को तैयार किया गया है। ये पेटा है, वेराइटी है ये भी। तो इन दोनों को आपस में क्रॉस करा करके हमारा I R आठ को बनाया गया है, जिसे हम लोग I R आठ और जया को मिरेकल राइस ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं। जो ग्रीन रिवोल्यूशन में जो उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में I R आठ था, जया था और गेहूँ, इन्हीं के ऊपर हमारा ग्रीन रिवोल्यूशन का सपना साकार हो पाया था। I hope so video आपको अच्छा लगा होगा। और चलिए अभी कुछ क्वेश्चन बच गए हैं इधर, तो 35 नंबर का golden rice is a rich source of. तो गोल्डन राइस जो हमारा होता है वो रिच सोर्स किसका होता है, तो वो विटामिन ए का रिचेस्ट सोर्स होता है गोल्डन राइस। और आगे बात करेंगे तो idea of super rice was given by, किसके द्वारा दिया गया था आइडिया जो सुपर राइस का था, वो हमारा जी एस खुश महोदय के द्वारा दिया गया था सुपर राइस का आइडिया। और हाइब्रिड राइस के जनक आपको पता होगा Y L Ping, Yuan Long Ping, कहीं कहीं चिंग भी मिलते हैं, चाइना के थे ये। तो वाई एल पिंग जो है वो हाइब्रिड राइस को बताए थे, अर्थात इंट्रोड्यूस किए थे। I hope so video अच्छा लगा होगा। यदि जरा सा भी अच्छा लगे तो आपका अपना चैनल है ICAR NET अकेडमी, जाइए सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। और जितना भी रहता है वीडियो जो भी पढ़ता है, अगर आप agriculture सेक्टर से जुड़े हो, किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो, तो ये तो हंड्रेड परसेंट चैलेंज है कि आपको कुछ न कुछ नया इस चैनल से ज़रूर मिलेगा। चलिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए ICAR NET अकेडमी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।